चूचू दीबी सुनो कहानिया वो थी रविवार की दोपहे गर्मी के मौसम की चूचू की मम्मी रसोई में काम कर रही थी बच्चे खेल रहे थे और मज़े कर रहे थे और बड़े लोग आराम कर रहे थे गर्मी की वजह से चूचू को प्यास लग गई ओ, आज तो बहुत गर्मी है अच्छा होगा मैं थोड़ा ठंडा पानी लेयाओ पीने के लिए जब चूचू रसोई में गई उसने अपनी मम्मी को वहां काम करते हुए देखा ओ, मा को देखो तो, वो कितनी ठकी हुई है पर फिर भी वो सबकी पसंद की चीज़ें बना रही है और वो सारा गर का काम अपने आप ही कर रही है बेचारी मा, वो सबको खुश रखना जाती है और आराम पहुचाना जाती है वो भी अक्केले ही, इनकी मदद करनी चाहिए चूचू ने खेलना बंद कर दिया और अपनी मा की मदद करने लगी मा, मैं आपकी मदद करना चाती हूँ ये तो तुम्हारी बहुत अच्छी सोच है चूचू जब परिवार के बाखी लोगों ने चूचू को मदद करते देखा तो उन सबने भी मदद करने के बारे में सोचा चूचू के पिता ने बरतंदोने शुरू किये चूचू के दादा ने पानी की बोदले भर दी चूचू की दादी ने खाना पकाने में मदद की चाचा ने खाने की में सजा दी छोटा बच्चा खाली नहीं रहना जाता था और वो भी मदद करने आ गया चूचू की मा को बहुत खुशी हुई जब उन्होंने पूरे परिवार को मदद करते हुई देखा आप सब का धन्यवाद आप सब कितने अच्छे हैं आपने मेरी मदद की कितनी खुश किसमत हूँ मैं मुझे इतना प्यारा परिवार मिला मैं सब को बहुत प्यार करती हूँ ये जानकर चूचू को बहुत खुशी हुई कि उसने सब को बहुत अच्छा उदाहरण दिया है और अपनी मा का काम आसान करवा दिया है और हम भी आपको बहुत प्यार करते हैं मा